अस्सलाम आलेकुम रहमतुल्लाह वर्कातु हाथी वाला हरू को कथा ये उटा अनोट हो के था रठोलो घटना जुन नभी करीम सुल लावले सलम को जंद बंदा अगी घटे। रैस कथा को सुरुआत यहां बाटा भयो जब अब रहा अस्रम जण हपसा को राजा को तरफ बा करें तिहां हज को लागी बुलाओना जानते हो तिसको उद्देश येस बाटा बेपार तिसको कमाई वा फाइदा लाई मक्का बाटा यमन तिरह सिफ्ट गरने थियो और अब रहाले ये स्कूरा लाई इथोपिया को राजा सामों पेश गरें राजा सामत भयो राजा सामत करें पेश को पर खालना पनी तियो फोहर लगाई दियो जब अब रहाले ये अवस्ता चर्श को हेरो येस बाटा उधेरे को रोदित भयो रा मक्का माति या कर्मन गरना रा काबालाई ध्वस्त पारना युटा सिना तयार पार्यो उनी संगा तिरह वटा हाथी थिये तीनी हरु मद्धे सबर भेंदा ठोलो हाथी महमूद नामक थियो रा उनी हरु मक्का तिरह लागे अरब को कुने पनी कभीला अर्थात कुटुम्ब उनी हरु को सामना गरना सकेनन रजो जो लड़े सबर लाए उनी हरु ले पराजित गरे यहां समा कि उनी हरु मकका नजीद अब रहा अब्दुल्मुत्लिब को उम्ट फिर्टा गरोस। अब्दुल्मुत्लिब ले मक्का का पुरु सरूलाई सेहर खाली गन्ने अपना महीला रबच्चा हरु को साथ मापाड को चुचरो माबसने आदेश दिये यो डरबाटा कि अस अन्याई रहकर मनकारी सेना बाटा उन्यारु लाई दुखना पुगोस। अब रहा को सेना हीड़ो महसर भनने उपत्तका मापुगो। रब सेना उपत्तका को बीच मा हुदा चराहरु को एक पषी अर्पको टोली तियो सेना माठी ढूंगा खासलना थाले। रहरेक ढूंगा चना रदाल जती को थी यो ढूंगा सेना को कुमारिस माती खास्ती हो। पची पगलिन थेओ उसको मासू छरपष्ट होन थेओ यहां सम्मा की तीन हरू नश्ट भए अब रहात यहां बाटा भागयो रतिसको शरीर को मासू छरपष्ट होन थाले कथिये राबाटो मात्यो पनी मरयो रहायो घटना लाकू निसानी अर्था चिन हरू मत देख थियो रतिसको तर्भ बाटा उसको घर को समझ चकरू रतिसका बासिंदा हरू को मदद राकुरेश कुल कुला की ज़टा उपहार पनी थियो अल्ला अले भन्नु भयो अलम तरा कैफा फाला रब का भी अस्धाब फील अलम यजाल कईदहूं फी तजलील वारसला लएहम तवरन अबाबील तर्मेहम बहजारती में से जील फजाल हूं कास्पि माकूल के तीमेले देख़नेओं के तीमरो पालन करता ले हाथी वाला हरूसंगा के गरयो के उसले उनी हरू को दुस्चक्रलाई बिरत बनाई दिये ना उनी हरू मा थी समूह का समूह पंचिहरू पठाई दियो जो उनी हरू लाई मात और पत्थर को डला ले le hani रहका थिए जिसलिए उनी हरुलाई चपाई को भूज जस्तो बनाई दिये